आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करूंगी कि किस तरह से क्रिस्पी लच्छेदार ठ्रेट चिकन बनाए जाते हैं ये बेहद ही मज़े के बनते हैं आप लोग भी इसे जरूर ट्राइ कीजिए और अगर ये मेरा वीडियो आप लोगों को पसंद आया हो तो दोस्तों याद से चानल को सब्सक्राइब करना ना भूलें तो चलिए स्टार्ट करते हैं सबसे पहले हम चिकन को मारिनेट कर लेंगे जिसके लिए मैंने 250 ग्राम्स बोनलेस चिकन ले लिया है इसको इस तरह से लंबे स्ट्रिप्स में कट कर लेना है अब इसमें मैं ऐट कर दूँगी 1 टी स्पून जिंजर गार्लिक का पेस्ट half टी स्पून धनिया पाउडर आड कर लेंगे नमक अड़ कर ले half a टी स्पून और जीरा पाउडर one टी स्पून और लालमिच का पाउडर आड़ कर लेंगे अब इन सब को अच्छे से मिक्स कर लेंगे इसके बाद इसमें आड़ करूंगे मैं 1 अच्छे से एक बार मिक्स कर लें बहुत ही सिंपल सा मारिनेशन है इसका आपको ज्यादा कुछ इंग्रीडियंट्स भी नहीं लगेंगे इसके बाद इसमें एक हरे में चौप की हुए आड़ कर लें और थोड़ा सा धनिया पता आड़ कर लें एक बार अच्छे से मिक्स कर लेंगे इसके बाद हम इसमें डाल देंगे एक अंडा मिक्स करके इसको 10 मिनिट के लिए साइट पे रख देंगे इसके बाद हम कोई भी spring roll या समोसा पटी के up sheets ले ले और इसको इस तरह से center में two pieces में cut कर लेंगे अब एक piece ले और इसके इस तरह से strips कट कर ले अब ये देखिए इस तरह से strips को खुले खुले कर ले अब ये हमारे सारे थ्रेट्स रेडी हो चुके हैं अब इसको अब हमें एक बाउल में निकाल लेंगे और इसमें आड़ कर देंगे 1 टेबल स्पून माईदा इसके बाद 2 टेबल स्पून कॉन फ्लोर आड़ कर लेंगे और अच्छे से इसको मिक्स कर लेंगे अब हम मैरिनेटर चिकन की पीस लेंगे और त्रेड्स में डिप करके चिकन को जो है अच्छे से त्रेड्स के साथ कोट कर लेंगे इस तरह से अच्छे से प्रेस कर लें और ये देखिए हमने अच्छे से त्रेड्स के साथ चिकन को कोट कर लिया है similar way में हम सारे chicken के pieces को coat कर लेंगे और अब हम इसको fry कर लेंगे यहां कडाई में मैंने already तेल करम होने रख दिया था तेल अच्छे से करम हो चुका है अब हम chicken को fry कर लेंगे heat को medium पे रख ले और अब दोनों तरफ पलटते हुए हम 4 से 5 मिनिट के लिए अच्छे से golden color आने तक इसको fry कर लेंगे अब देखिए अच्छे से fry हो चुके है अब हम इसको बाहर निकाल लेंगे और चलिए अब हम इसको serve कर लेंगे तो यह हमारे करारे से crispy लच्छेदा त्रेट चिकन बिलकुल ready है आप लोग भी इस यूनीक से त्रेट चिकन की recipe को जरूर try कीजिए और अपने family और friends के साथ enjoy कीजिए अगर यह आज का मेरा वीडियो आप लोगों को पसंद आया हो तो like करिए, share करिए और याद से channel को subscribe करना ना भूले मिलती हूँ अगले वीडियो में एक नई recipe के साथ तब तक के लिए हमें अपने दुआओं में जरूर याद रखिए अल्ला हाफिज